Hello friends, knowledge runner में आप सभी का स्वागत है। हमारी सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि हम प्रयास करना छोड़ देते हैं। सफलता का एक रास्ता है कि एक बार और प्रयास किया जाए। तो दोस्तों, इसी के साथ आज की कहानी स्टार्ट करते हैं। एक कॉलेज का यह नियम था कि फाइनल ईयर के विद्यार्थियों में से जो टॉप टेन के विद्यार्थी होते थे, उन्हें देश की नामी कंपनी सेलेक्ट कर लेती थी। उस साल भी वही हुआ। टॉप टेन में से नौ लड़के ऊंचे पोस्ट में नौकरियां पाकर खुशी खुशी चले गए, लेकिन उन्हीं के बीच का एक लड़का भी उन चुने गए लड़कों से किसी भी तरह से कम नहीं था, लेकिन उसे सेलेक्ट नहीं किया गया और वह वहीं रह गया। चूँकि वह बहुत ही परिश्रमी था और कॉलेज के डिपार्टमेंट में उसे रखने पर फ़ायदा ही होता, इसलिए उसे अस्थायी तौर पर कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट देकर उसी कॉलेज में काम पर रख लिया गया। लेकिन उनके साथियों के कंपेयर में उसका पद मामूली से था, लेकिन वह निराश नहीं हुआ और वह पूरी निष्ठा और लगन से वहीं पर काम करने लगा। यह स्थिति ज़्यादा दिनों तक नहीं रही। अब काम करते हुए से कुछ ही दिन हुए थे कि एक बहुत बड़ी कंपनी ने अचानक उस कॉलेज से कांटेक्ट किया। उन्हें जिस तरह के लड़के की आवश्यकता थी, वह लड़का वैसे ही टैलेंटेड था और उसे तुरंत ही अपॉइंट कर लिया गया। अब उसे अपनी योग्यता के अनुसार काम मिल गया और सैलरी भी मिलने लगी। बात इतनी ही नहीं थी, बल्कि उसका सिलेक्शन उसके साथियों की कंपेयर में बहुत ही ऊंचे पोस्ट पर हुआ था। पोस्ट और सैलरी दोनों ही अपने दोस्तों के कंपेयर में सबसे श्रेष्ठ हो गया था। इसी तरह कभी-कभी सही समय के लिए प्रतीक्षा करनी पड़ती है। अक्सर इसे लोग भाग्य का दोष मान बैठते हैं, निराशा और उदास हो जाते हैं, अपना कर्म छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, आज की इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जीवन एक संघर्ष है। ऐसे कठिन समय में धैर्य रखना चाहिए। लोग काम करना तभी छोड़ देते हैं जब वे अपनी मंजिल के बहुत ही करीब रहते हैं। इसलिए हमेशा हमें पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कर्म करते रहना चाहिए। तो दोस्तों, आज की यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और, और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। मिलते हैं इसी प्रकार के मोटिवेशनल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.